हेलो बच्चों, क्या हाल चाल आप लोगों के? आज हम लोग आ, उन बच्चों से बात करने आए हैं जिन्होंने अभी अभी बोर्ड एग्जाम अपने कंप्लीट किए हैं, मतलब टेंथ के बच्चों ने, हालांकि ट्वेल्थ के बच्चों ने भी कंप्लीट किए हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल हम टेंथ के बच्चों से बात करने आए हैं। और एक बहुत ही चिंता का विषय रहा है जनरली, जिसके कारण से हम ये बात आपसे करने आए हैं। चिंता का विषय ये रहा कि आज हम लोग चर्चा कर रहे थे कि क्या ऐसा करें जाकि हम बच्चों को मोटिवेट करें कि वो आखिरी दम तक तैयारी करते रहें और बढ़िया से बढ़िया मार्क्स लाएं। तो इसमें एक बात आई कि यार मैक्सिमम बच्चे पूरे हिंदुस्तान में जो भी IIT JEE की तैयारी के लिए आते हैं, वो उसमें से सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट बच्चे दो एक दो महीने के बाद गिव अप करना शुरू कर देते हैं। हाँ, जब से हम लोग ने तैयारी की आईआईटी की तब से चल रहा है ये, क्योंकि हमारे साथी भी हमें याद है कि, और एक बात और सर कमाल की, हम आखिरी तक रह गए तो सिलेक्शन हो गया। हाँ, ऐसा कुछ नहीं, बस उन्होंने गिव अप कर दिया था एक दो महीने बाद। फिर गिव अप करने का हम लोगों ने जब रीज़न देखा तो मेन रीज़न ये होता है, हम लोग का ये सोचना रहा और सही भी है, काफ़ी सालों से हम सोच रहे हैं कि टेंथ के बाद जब हम इलेवेंथ में आते हैं और तैयारी शुरू करते हैं तो एक क्वांटम जंप होता है और बहुत बड़ा क्वांटम जंप होता है। और ये गैप जो है ना, मेन रीज़न होता है बच्चों के हताश होने का। उस गैप को मिटाते मिटाते एक महीना निकल जाता है। अब एक महीना में जो पढ़ाया है वो कब पढ़ें, तो वो हमेशा लगातार ऐसे चलता रहता है, बढ़ता जाता और वो हिम्मत हार जाते हैं। तो फिर इसका क्या सोल्यूशन हो सकता है, कैसे बच्चों को मोटिवेट रखा जाए? तो इस कारण से हम एक नया कॉन्सेप्ट लाए bridge course का। इस क्वांटम जंप को मिनिमम करने के लिए हम, या यूं कहें कि इनके बीच में एक सीढ़ी लगा दी हमने। आप टेंथ पास कर रहे हो, सात दिन क्लास आपकी लगेंगी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स तीनों की, ठीक है। आपको ऐसा पढ़ा दिया जाएगा कि आप सीढ़ी वो चढ़ लें देखिए, ताकि जब आपकी इलेवेंथ की क्लास शुरू हो तो आपको झटका ना लगे। उसकी क्या और जरूरत है, क्या और आवश्यकता है, डिटेल में मैं चाहूंगा sps sir कुछ बताएं। सर
देखो बच्चों, क्या है जो <clears throat> सभी सब्जेक्ट्स में एक, जैसे सर ने बताया कि एक क्वांटम जंप होता है, है ना, उस क्वांटम जंप को कैसे अपन कम से कम रैशनलाइज करें, ज़्यादा से ज़्यादा रैशनलाइज करें ताकि वो एकदम से बड़ा इफेक्ट आपको फील न हो। तो ऐसी कई सारी चीज़ें हैं, जैसे पोस्ट कोविड एनसीईआरटी में क्या रैशनलाइजेशन हुआ। अब वो रैशनलाइजेशन क्या है, नाइन्थ टेंथ में तो मान लीजिए आपके सिलेबस से हट गया, आपको मज़ा आ गया, लेकिन इलेवेंथ ट्वेल्थ में जब आप कंपटीशन जैसे जेई हो गया, नीट हो गया, इसमें कोई चेंज नहीं हुआ है ना। जेई एडवांस्ड का सिलेबस एज इट इज़ है। इनफैक्ट 2023 में जब वो फिर से बना तो दो चार चैप्टर जुड़ गए।
है ना, जो पहले नहीं थे। तो इसका नतीजा क्या है कि एक तो वैसे ही क्वांटम जंप है, दूसरा क्या है, there are some things which was earlier part of the syllabus, now they are no more part of the 9th and 10th syllabus. For example, जैसे मैथमेटिक्स में मुझे एक दो चीज़ें याद हैं, है ना, जैसे एक जो नाइन्थ टेंथ में हम लोग पढ़ाते थे खूब, है ना, Euclid's division lemma, Euclid's division algorithm for example ये है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो ये सब जो है बेटा basic, not only in maths, ये सब क्या है, फिजिक्स केमिस्ट्री, भाई फिजिकल केमिस्ट्री पढ़ेंगे आप, फिजिक्स पढ़ेंगे तो एक बेसिक मिनिमम एरिथमेटिक आपको आना चाहिए। तो नाइन्थ टेंथ से कुछ चीज़ें हटा दी गई हैं, that was as the rationalization of syllabus. But if we wish to pursue JEE, तो अपने को क्या है, ये सब चीज़ें अपन ओमिट नहीं कर सकते, फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली। जैसे ज्योमेट्री में है देखिए, है ना, सिमिलर ट्रायंगल्स के एरियाज में क्या रहता है, एंगल बाइसेक्टर थ्योरम हट गया है देखिए, और क्या है देखिए, पॉलिनोमियल से रिलेटेड जो रीजनेबली डिमांडिंग क्वेश्चंस थे वो हट गए हैं। रिमाइंडर थ्योरम, फैक्टर थ्योरम तो है, पर थोड़ा सा उसको एक्सप्लोर करना, तो ये सब चीज़ें क्या है, मैं तो एग्जांपल ऐसे ही फिजिक्स केमिस्ट्री में भी है, पर सब अपना पर्पस टॉपिक्स बताना नहीं है, अपना पर्पस आपको ये बताना है कि कुछ चीज़ें हैं जो जानना जरूरी है और जो नाइन्थ टेंथ से हटा दी गई हैं। तो apart from that quantum leap, now that leap has been substantially increase, तो कम से कम क्या है कि वो ना हो तो अपन जो है बाकी जो इसके ब्रॉडर पॉइंट्स हैं वो शेड्यूलिंग से रिगार्डिंग वो वीकेटी सर बताएँगे। पर मैं आपको क्या बता रहा हूँ देखिए कि ऐसी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में दोनों एनसीईआरटी प्रीवियस और करंट एनसीईआरटी देखी गई और ये देखा गया कि भी क्या-क्या चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत ज़रूरी हैं लेकिन वो हट चुकी हैं, तो वो भी फैक्टर इन किया गया। प्लस जो आप कर चुके हैं उसमें जो थोड़ा सा अपने को एडिशनल चीज़ चाहिए वो अपन यहाँ पर आपको करवाएँगे। एग्जैक्ट कितने दिन का शेड्यूल होगा, क्या होगा, वो हमारे एक्सपर्ट वीकेटी सर आपको बताएँगे।
ठीक है सर, थैंक यू। देखिए बच्चों, सर लोगों ने आपको ये तो गाइड कर ही दिया है कि एग्जैक्टली हम यहाँ क्या करने वाले हैं, है ना। तो आपकी क्लासेस जो स्टार्ट हो रही हैं वो 18 March से स्टार्ट हो रही हैं। टोटल 7 डेज का ये प्लान रखा गया है जिसमें हम आपको स्टेप बाय स्टेप ब्रिज करेंगे 10th से 11th के लिए, राइट। क्योंकि 11th में जब स्टार्ट होते हैं तो क्या सर लोग तो भाई एडवांस लेवल पे ही चलना शुरू करते हैं, तो कई सारी चीज़ों का गैप होता है हमारा 10th से 11th में, और उस गैप की वजह से बहुत चीज़ें हम कनेक्ट नहीं कर पाते, और कनेक्ट नहीं कर पाते तो लगातार उनमें डाउट आगे चलता है। तो इन सारे डाउट की फिलिंग के लिए ये कोर्स प्रॉपरली डिज़ाइन किया गया है। अब इसमें आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स की सब क्लासेस चलेंगी। क्लासेस में आपको जो रिलेवेंट टॉपिक रिक्वायर्ड हैं ब्रिजिंग के लिए वो सारे टॉपिक्स कवर किए जाएँगे।
और उनसे रिलेटेड असाइनमेंट्स आपको दिए जाएंगे, जिन असाइनमेंट्स को आप क्लास में भी प्रैक्टिस करेंगे, घर पर भी प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है ना। तो इस तरीके से सारी चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप कवर किया जाएगा, ठीक है, ताकि आपको किसी तरह का गैप फील ना हो जब आपका अलेवेंथ से बैच स्टार्ट, अलेवेंथ का बैच स्टार्ट हो। और बच्चों इसमें हम लोगों ने एक काम और भी किया है बहुत ही अच्छा, कि भाई कई सारे बच्चे ऐसे हैं जो हमारे 18 से ज्वाइन कर लेंगे, कई सारे थोड़ा लेट ज्वाइन करेंगे। तो अगर कोई बच्चा लेट ज्वाइन कर रहा है तो किसी तरह का उसको मतलब चीज़ें मिस ना हो, इस वजह से ये सारी चीज़ें हम यूट्यूब पर भी लेकर आ रहे हैं सर, और यूट्यूब पर भी लेकर आ रहे हैं, जो असाइनमेंट्स हैं उनके वीडियो सॉल्यूशंस भी हम लोग अवेलेबल कराएंगे आपको, ताकि आप प्रॉपर चीज़ें कवर कर पाएँ इन केस अगर आप 18 से यहाँ पर नहीं आ पा रहे हैं, एक दो दिन लेट हो रहे हैं किसी भी कारणवश। वैसे आप आते हैं तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि लाइव क्लास, डायरेक्ट क्लास जो होता है उसका एक्सपीरियंस अलग लेवल का होता है, लेकिन फिर भी अगर इन केस कुछ भी ऐसा होता है तो उसके लिए हम आपको जो बेटर सपोर्ट दे सकते हैं किसी भी तरह का, वो सारा सपोर्ट आपको दिलाएंगे। क्यों सर?
बिल्कुल सर, बहुत बढ़िया। और बच्चों, अ, सर ने जैसा बताया है, हम इससे एसोसिएटेड एक लैंडिंग पेज भी लाएंगे और उस लैंडिंग पेज में भी सारा मटेरियल रखेंगे, यूट्यूब लिंक भी होंगे, सारी ई एल पीज भी होंगी, ताकि ये आपको फ्यूचर में कभी ज़रूरत पड़े ना तो भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। तो, अ, मेरे हिसाब से सर बस यही है कि बच्चों के लिए वाकई में ब्रिज का काम करे।
हाँ भाई, मैं तो ये कहूँगा बच्चों की इसको ये नेव, नेवर मिस, ये इसको बिल्कुल मिस ही नहीं करना है। आप पढ़ेंगे तो आप you will definitely feel benefited, क्योंकि क्या है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। अब क्या है देखो, अपन जैसे अभी तक क्या है बच्चे हमसे हंसी मजाक में कह देते थे जैसे कि सर हम लोग कोविड बैच हैं, कोविड बैच हैं, लेकिन क्या है जेईई एडवांस देने जाएंगे तो वो फैक्टर इन नहीं करते है ना।
हम्म, तब सही बात,
तो अपन ने लाइटली कुछ ले लिया हो या भाई एग्जाम सीबीएसई ने हटा दिया, लेकिन एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आपके पास। और ये हम लोग भी, जैसे मैं तो 23-24 ईयर से हूँ, सर भी लोग 20-20 साल से हैं, ये पहली बार हमने सोच के इम्प्लीमेंट की है ना।
सही बात है, ये सोच बिल्कुल पहली बार है। और, और एक और बात बताता हूँ, सपोर्ट देखो आपको कितनी चीज़ों का मिल रहा है। अगर आप 11 तारीख को बोर्ड का एग्जाम खत्म कर रहे हो, एक हाथ एक हफ्ते आप आराम से रिलैक्स करिए, चूंकि 27 से पहले कोई बैच स्टार्ट हो नहीं रहा है, तो क्या करें, एक लाइट मोड में धीरे धीरे, एक ये भी फायदा है सर, क्या एकदम से पढ़ा नहीं जाता, तो पहले थोड़ा हल्के हल्के लाइट मोड में चलो 18 से 27 के बाद फिर अपना अंधाधुंध गोलीबारी शुरू करो भाई, है ना।
हाँ हाँ भाई, हाँ। और मेनली ये है कि जब वीडियो देखें, अगर आप यहाँ आए वो सबसे अच्छा वीडियो देखें तो पेन पेपर हाथ में लेके देखें।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs> हाँ
ईएलपी भी सॉल्व करे पेन पेपर के साथ सारे, और ऐसे वीडियो मत देखे क्योंकि ये एक्चुअल में यूट्यूब क्लास नहीं है, हम तो बस उसको बच्चों के सपोर्ट के लिए दे रहे हैं।
हाँ हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका, हाँ।
हाँ, है तो ये नॉर्मल क्लास।
तो ठीक है बच्चों, उम्मीद करते हैं आप जल्दी से जल्दी इनरोल कराएंगे 18 तारीख वाले बैच में, ताकि आपको bridge course का पूरा फ़ायदा उठा सके। हाँ, लिंक वगैरह इसके डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो जो भी आपको ज़रूरी लिंक है वो सारे के सारे मिल जाएंगे। और इस चैनल से जुड़े रहिए क्योंकि bridge course के बारे में और भी इंफॉर्मेशन आपको हम आगे बताते रहेंगे। Thank you.